Hello everyone, welcome to my YouTube channel Yash Dhawan fitness. और आज हम बात करने वाले हैं GAT कंपनी के L-Arginine के बारे में, जो मैंने पर्सनली खुद परचेज़ किया था अप्रॉक्स दो महीने पहले और अब मैं इसको यूज़ कर रहा हूं। तो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा अपना पर्सनल Review, बताना चाहूँगा आपको इसके फ़ायदे और नुकसान जो मैंने ऑब्जर्व किया है। तो चलिए वीडियो को आगे शुरू करते हैं। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि ये कोई स्पॉन्सर्ड वीडियो नहीं है, मैं किसी भी तरह का प्रोडक्ट कोई प्रमोट नहीं कर रहा हूँ। ये मैंने सिर्फ पर्सनली परचेज़ किया था तो मैं उसका Review आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। तो सबसे पहले तो हम बात करते हैं L-Arginine के बारे में कि L-Arginine का क्या काम होता है। L-Arginine एक एमिनो एसिड होता है। जब आप इसको खाते हैं तो ये आपकी Body में नाइट्रिक ऑक्साइड में बदलता है और उसके बाद आपकी Body में ब्लड सर्कुलेशन की मात्रा काफ़ी बढ़ जाती है। उसकी वजह से आपका वर्कआउट जो है बहुत ही बेहतरीन तरीके से होता है। आपको बहुत अच्छे पंप्स आते हैं, आपको एनर्जी फील होती है, आपको नॉर्मल वर्कआउट से काफ़ी डिफरेंस दिख जाता है जब आप L-Arginine को यूज़ करते हैं। L-Arginine आपको बहुत ईजिली मिल जाता है डाइट के थ्रू भी। अगर आप मीट या फ़िश या फिर डेयरी प्रोडक्ट्स खाते हैं तो आपको L-Arginine उसमें भी मिल जाता है। ज़्यादातर आपने देखा होगा कि जो प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर्स होते हैं और जो लोग वर्कआउट करते हैं, जो Fitness के लिए और Fit रहने के लिए वर्कआउट करते हैं, वो लोग L-Arginine को यूज़ करते हैं, जिससे कि उनको वर्कआउट में बहुत ही अच्छे पंप्स आएँ, उनकी एनर्जी में कमी ना हो। इसलिए ही L-Arginine की बहुत ही ज़्यादा डिमांड है Fitness इंडस्ट्री में। इनफैक्ट डॉक्टर भी रिकमेंड करते हैं L-Arginine अपने पेशेंट्स को, क्योंकि इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे कि चेस्ट पेन, उसमें डॉक्टर रिकमेंड करते हैं L-Arginine को। उसके अलावा इरेक्टाइल डिसफंक्शन की प्रॉब्लम जो होती है मेल्स में, उसके लिए भी डॉक्टर रिकमेंड करते हैं। प्रेगनेंसी से रिलेटेड जब कोई प्रॉब्लम होती है उसमें भी रिकमेंडेशन करी जाती है। उसके अलावा हमारी Body में जब ब्लड फ्लो की दिक्कत हो जाती है उसमें भी ये ज़्यादातर रिकमेंड करा जाता है। तो चलिए बात करते हैं GAT कंपनी के L-Arginine के बारे में। आप लोगों ने इस प्रोडक्ट को ऑलरेडी देखा होगा, मैं फिर भी आपके साथ एक आ, मैं आपको ये प्रोडक्ट दिखा देता हूँ। ये देखिए, आपको प्रोडक्ट दिख रहा होगा पास से। आ, ये मैंने दो महीने पहले ख़रीदा था, जैसे कि मैंने आपको बताया, और मेरे को इसमें 180 टैबलेट्स मिली थी। परचेज़ किया था मैंने ये अप्रॉक्स 2000 के आसपास का। और इसमें L-Arginine जो है वो वन ग्राम है पर tablet, that means पर टैबलेट 1000 mg वाला ये L-Arginine है। उसके अलावा जो इसमें कैल्शियम है वो 30 mg है, जो ज़्यादातर L-Arginine के Supplements में अवेलेबल होता ही है कैल्शियम। इसमें जो टैबलेट है वो कुछ इस तरीके से दिखती है, आपको दिख जाएगी कुछ इस तरीके से। ये वाइट कलर की टैबलेट्स होती है और थोड़ी सी बड़ी होती है, कंज्यूम करने में दिक्कत होती है। सर्विंग में इसमें लिखा गया है कि सर्विंग साइज़ इसका वन टैबलेट ही है। तो चलिए अब बात करते हैं कि मेरे को इस प्रोडक्ट का रिज़ल्ट कैसा लगा।
ये जो कंपनी है Gatsports, ये काफ़ी फेमस ब्रांड है। इसके बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं जो काफ़ी फेमस है, आपने इसके बारे में सुना होगा। इसका ट्रिबुलस भी आता है, इसका मल्टीविटामिन भी आता है, इसका प्रोटीन भी आता है। तो उसी वजह से मैंने इस प्रोडक्ट को परचेस किया था, ये सोच के कि इसके रिज़ल्ट्स काफ़ी अमेजिंग होंगे, क्योंकि मैं L-Arginine पहले भी यूज़ कर चुका हूँ कुछ अदर ब्रांड्स के। मैं आपको बताऊंगा अभी एंड में वीडियो के कि मैंने कौन सा L-Arginine यूज़ करा था इसके अलावा, जिसके रिज़ल्ट्स मेरे को बहुत ही अच्छे लगे थे, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो चलिए इसके बारे में बात करते हैं। तो जब ये मैंने दो महीने पहले परचेस किया और मैंने इसकी पहली टैबलेट खाई वर्कआउट से पहले, तो मेरे को कुछ खास मज़ा नहीं आया था। तो मेरे को लगा कि नॉर्मली जो हम लोग हैं प्रोफेशनल्स, जैसे मेरे को काफ़ी टाइम हो चुका है वर्कआउट करते समय, तो मैंने सोचा कि शायद हो सकता है एक टैबलेट में उतना असर ना आए। तो फिर मैंने इसकी दो टैबलेट ली। दो टैबलेट अगले दिन मैंने वर्कआउट के टाइम यूज़ करी थी, तब भी मेरे को कुछ खास मज़ा नहीं आया। मैंने तीसरी टैबलेट ली, तब भी मेरे को कुछ खास मज़ा नहीं आया। इनफैक्ट मैंने चार से पाँच टैबलेट ली, तब जाके मेरी Body कुछ लेवल पे हिट हुई थी, और वो उतने लेवल की नहीं थी जो मेरी एक्सपेक्टेशन थी। अब आप लोग बोलेंगे कि आप लोगों ने GAT का ये L-Arginine यूज़ करा है, आपको काफ़ी अच्छा लगा था। देखिए, पर्सन टू पर्सन इफ़ेक्ट होता है, हो सकता है मेरे को उतना मज़ा नहीं आया, हो सकता है आपको बहुत अच्छे से इफ़ेक्ट आता होगा, बट मेरे को पर्सनली इतना मज़ा नहीं आया क्योंकि मैंने पहले भी L-Arginine यूज़ करा है, मेरे को पता था इसका रिज़ल्ट कैसा होना चाहिए, तो उस मुताबिक मेरे को बिल्कुल भी मज़ा नहीं आया। आपने सुना होगा कि केमिस्ट में भी L-Arginine मिल जाता है thirty rupees, thirty five rupees के आसपास का। इनफैक्ट उसका भी ठीक ठाक पंप हो जाता है, बट मेरे को इसमें इतना मज़ा नहीं आया। आता है जब मेरे को ज़्यादा से टैबलेट कंज्यूम करता हूँ मैं ज़्यादा से ज़्यादा, तब जाके मेरे को उसमें ठीक लगता है। प्रोफेशनल बॉडी बिल्डर्स आपने सुना होगा, वो कहते हैं कि L-Arginine की छः टैबलेट्स वो खाते हैं, सात टैबलेट्स खाते हैं, आठ टैबलेट्स खाते हैं, तब जाके उनको रिजल्ट दिखता है। सो पर्सनली मेरे को उतनी टैबलेट्स पे मैं जाना नहीं चाहता, इतनी ज़्यादा प्रोफेशनलिज्म में मैं नहीं घुसना चाहता। आ, मैं आपको बताना चाहूँगा कि मेरे को उसमें वेन्स दिखी थी, ऐसा नहीं है कि बिल्कुल ही ज़ीरो रिजल्ट है। मेरे को वेन्स दिखी थी अपनी Body में, पंप्स आते हैं लेकिन उस लेवल के नहीं आते जो मेरी एक्सपेक्टेशंस थी। तो उसके मुताबिक मेरे को GAT का L-Arginine नहीं ठीक लगा। मेरे को ऐसा फील हुआ कि मेरे पैसे बिल्कुल ही वेस्ट हो चुके हैं। सो अब मैं उसके लिए कुछ नहीं कर सकता। अब मेरे पास ये tablets max to max approx I guess साठ होंगी या चालीस टैबलेट बची होगी। मैं खा लेता हूँ वर्कआउट के टाइम, क्योंकि अब पैसे खर्चे हैं तो यूज़ तो करना पड़ेगा। तो फ़िलहाल मैं इसको यूज़ कर रहा हूँ। इसके साथ मेरे को एडिशनल प्री वर्कआउट जोड़ना पड़ता है। कभी कभी कॉफ़ी में एक सैशे लेके जाता हूँ, इनफैक्ट ये भी मेरे को करना पड़ता है। सो पर्सनली मेरे को GAT का L-Arginine इतना अच्छा नहीं लगा। मैं लाइफ में आगे जाके कभी नहीं ख़रीदने वाला GAT का L-Arginine, ना ही मैं आपको रेकमेंड करूँगा कि आप GAT का L-Arginine ख़रीदें। ये कंपनी काफ़ी बड़ी है, मैं उनके लिए बोल रहा हूँ, ये ठीक है कि नहीं मुझे नहीं पता, बट मैं अपना पर्सनल आपको ओपिनियन बता रहा हूँ कि मेरे को GAT का रिज़ल्ट इतना सही नहीं लगा। अब हम बात करते हैं ऐसी कौन सी कंपनी है जो मैं आपको रिकमेंड करना चाहूँगा GAT कंपनी के अलावा, जो मैंने पर्सनली खुद यूज़ की थी और मेरे को उसके रिज़ल्ट्स काफ़ी अमेजिंग लगे थे। तो मैं आपके साथ एक फ़ोटोग्राफ शेयर करता हूँ। ये काफ़ी फेमस ब्रांड है, इसके एडवर्टीज़मेंट्स वगैरह तो नहीं आती है। ये देखिए आपको दिख गया होगा, नाउ कंपनी का L-Arginine 1000 mg वाला मैंने यूज़ किया था पास्ट में, और मैं आपको बता रहा हूँ मैंने सिंगल टैबलेट यूज़ करी थी और मेरे को उतने अमेजिंग रिजल्ट्स आए थे उसमें कि मेरी एनर्जी जो थी काफ़ी हद तक बढ़ गई थी। मेरे को बहुत ही अमेजिंग पंप्स आते थे, मेरे को उसके साथ कुछ भी लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती थी। सिंगल वन टैबलेट में मेरे को रिजल्ट दिख जाता था। मैं स्टिल फिर भी तीन टैबलेट खाता था और मेरा वर्कआउट अप्रॉक्स दो घंटे तक पहुंच जाता था L-Arginine यूज़ करने के बाद। और उसको खाने के बाद मेरे पास पूरे दिन एनर्जी रहती थी। मेरे को बहुत ही पसंद आया था, मेरे पैसे वसूल हो गए थे नाउ का L-Arginine ख़रीदने के बाद। ये भी 500 mg और 1000 mg में अवेलेबल होता है। आप चाहें तो 500 mg ले सकते हैं, चाहे तो 1000 ले सकते हैं। मैंने 1000 लिया था क्योंकि मैं मेरे को थोड़ा सा कॉस्ट फ्रेंडली लग रहा था, सस्ता पड़ा था। अप्रॉक्स 1500 टू 2000 के बीच के आसपास मेरे को पड़ा था, तो इस वजह से मैंने 1000 mg वाला ख़रीद लिया था। उसमें भी 120 टैबलेट्स ही थी, मैंने ये ख़रीद लिया था और मेरे को उसके रिजल्ट्स काफ़ी अमेजिंग लगे थे। मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि अगर आप L-Arginine लेने जा रहे हैं तो नाउ कंपनी का L-Arginine ख़रीदें, 500 mg वाला या 1000 mg वाला। आपको उसके रिजल्ट्स बहुत ही अमेजिंग लगेंगे, आपके पैसे पूरी तरीके से वसूल रहेंगे, आपको लगेगा कि आपने कोई चीज़ कंज्यूम करी है। आपको मैक्स टू मैक्स तीन टैबलेट्स में बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट्स आएंगे, आपके पंप्स बहुत अच्छे लेवल पे जाएंगे, प्रोफेशनलिज्म लेवल पे जाएंगे। आप चाहे तो कार्डियो करें या फिर आप वर्कआउट करें, दोनों में आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। देखिए, जब भी मैं किसी सप्लीमेंट को परचेस करने जाता हूँ तो पहले मैं काफ़ी रिव्यूज़ वगैरह चेक करता हूँ, लोगों से पूछता हूँ, काफ़ी ऑनलाइन स्टडी करता हूँ कि ये प्रोडक्ट मेरे लिए सही है कि नहीं, आ, जो मैं पैसे जिसमें मैं इन्वेस्ट करने जा रहा हूँ मेरे को उसके रिज़ल्ट्स मिलेंगे कि नहीं। फिर भी कभी ना कभी गलती हो ही जाती है। मैंने GAT के बारे में अच्छा पढ़ा था, बट मेरे को पर्सनली इतना पसंद नहीं आया। अगर आप खुद से L-Arginine ख़रीदने जा रहे हैं तो मेरी रिकमेंडेशन यही रहेगी कि अगर आपके पास दो ऑप्शन हैं, GAT है या नाउ है, तो दोनों में से आप नाउ का परचेस करिए, आपको डेफिनेटली अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। और हो सकता है कि पर्सन टू पर्सन रिजल्ट अलग होते हों, किसी को GAT कंपनी में बहुत अच्छा रिजल्ट आया हो, किसी को नाउ कंपनी में बिल्कुल ही रिजल्ट ना आया हो। सो पर्सन टू पर्सन फ़र्क पड़ता है। मैंने अपना आपके साथ जेन्युइन Review शेयर किया है कि आप आंख बंद करके नाउ कंपनियां खरीद सकते हैं। मेरे को तो किसी भी तरह की प्रॉब्लम नहीं हुई, मेरे को बहुत ही पसंद आया था L-Arginine का।
सो आप चाहें तो L-Arginine ये कंपनी का ख़रीद सकते हैं। तो चलिए गाइज़, आज की वीडियो में इतना ही। मैंने अपना पर्सनल एक्सपीरियंस आपके साथ शेयर किया L-Arginine को लेके। I hope आपको मेरी वीडियो से कुछ फ़ायदा हुआ हो, कुछ सीखने को मिला हो। अगर आपको लगता है कि मेरी वीडियो में किसी भी तरह की कमी है, आपको किसी भी तरह का कोई डाउट है या आप कुछ पूछना भी चाहते हैं तो आप मेरे को इंस्टाग्राम या स्नैप पे मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई कर दूंगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.